Four, three, two, one. अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति समुदायों के लिए बदलाव की ज़मीन पहले से तैयार है और वे शिक्षा की अहमियत को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक हो रहे हैं, जिससे उन्हें समतावादी उच्च शिक्षा प्रणाली और समाज हासिल करने में मदद मिलती है। इस बात में कोई शक नहीं कि बेहतर गुणवत्ता वाली उच्च शिक्षा की उपलब्धता और उसके बाद सुरक्षित रोज़गार के मौके ऐतिहासिक रूप से हाशिए पर रहे इन समूहों के लिए सामाजिक सशक्तिकरण का स्पष्ट ज़रिया हैं। इस सामाजिक तथ्य के बारे में ज़्यादातर लोगों को पता है कि कुछ जातियाँ और जनजाति अन्य जातियों और जनजातियों की तुलना में ज़्यादा सुविधा संपन्न हैं। इसी तर्क के लिहाज से कहा जाए तो कुछ अन्य जातियाँ और जनजातियाँ अन्य वर्गों के मुकाबले ज़्यादा वंचित और गरीब हैं। इस सामाजिक तथ्य को ध्यान में रखते हुए संविधान ने अपेक्षाकृत कम साधनों वाले और वंचित समूहों, अनुसूचित जाति के लिए उनके पारंपरिक दर्जे पर आधारित उनकी संरचनात्मक कमियों के कारण और भौगोलिक अलगाव की वजह से अनुसूचित जनजाति के लिए विशेष सुरक्षा और सकारात्मक उपायों का प्रावधान किया है। मसलन, इन समुदायों से भेदभाव और अत्याचार के खिलाफ कानून बनाए गए हैं और इसके तहत छुआछूत अनुसूचित जाति के मामले में के चलन पर पाबंदी और ज़मीन और रिहायश के अधिकारों की सुरक्षा अनुसूचित जनजाति के लिए शिक्षा और रोज़गार में छात्रवृत्ति और आरक्षण का प्रावधान अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति दोनों के लिए जैसे कदम उठाए गए हैं।
और हाल में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति दोनों समुदायों के लोगों की बेहतरी के लिए केंद्र और राज्य सरकारों के बजट के तहत सरकार के विभिन्न विभागों में उपयोजना बनाई गई है। दरअसल उपयोजना के प्रावधानों के कारण पिछले दशक में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बीच उद्यमी और व्यापारिक वर्ग तैयार होने का मार्ग प्रशस्त हुआ। नव व्यापारिक वर्ग के एक छोटे से हिस्से के तौर पर उभरने की बढ़ती महत्वाकांक्षा से पहले देश में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बीच नई पढ़ी लिखी मध्य वर्ग की पीढ़ी का उभार देखने को मिला। इस बाबत अध्ययनों में कठोर सामाजिक ढांचे के भीतर बदलाव लाने में शिक्षा और रोज़गार को लेकर सकारात्मक नीतियों की भूमिका को लेकर काफ़ी कुछ कहा गया है। बेशक यह दावा किया जा सकता है कि उच्च शिक्षा और सरकारी नौकरियों में आरक्षण का प्रावधान भारत में आज़ादी के बाद अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बीच नया मध्य वर्ग तैयार करने का मुख्य साधन है। उच्च शिक्षा और सरकारी नौकरियों में सख्ती से आरक्षण लागू किए जाने से पहली पीढ़ी के ज़्यादा से ज़्यादा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति छात्रों को सामाजिक बदलाव संबंधी बाधा पार करने के लिए प्रेरणा मिली और इस तरह से उनका सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तमाम मोर्चों पर सशक्तिकरण हुआ। नतीजतन इस तरह के सशक्तिकरण का असर शैक्षणिक और सामाजिक लिहाज से नज़र आता है। एक तरह से ये असर चक्रीय हैं। सरकारी नीतियों ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को शिक्षा हासिल करने के लिए सशक्त बनाया और इससे उन्हें अपनी सामाजिक और राजनीतिक हैसियत को सुधारने में मदद मिलेगी।
इसके परिणाम स्वरूप उनके लिए शिक्षा के बेहतर और व्यापक अवसर के नए ठिकाने खुले। पहली बात यह है कि वंचितों के लिए सामाजिक सशक्तिकरण का बड़ा असर यह है कि इसने रोज़गार के लिए अच्छी और प्रासंगिक शिक्षा हासिल करने की उनकी आकांक्षाओं को बढ़ाया। हर इलाके और राज्य में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बीच साक्षरता के स्तर में बढ़ोतरी हुई है। प्राथमिक शिक्षा में भी दाखिले के मामले में तेज़ी आई है। स्कूल छोड़ने की दर में महत्वपूर्ण गिरावट हुई है और विभिन्न स्तर पर स्कूलों में टिकने का प्रतिशत सुधरा है। हालाँकि अब भी यह चिंता का विषय बना हुआ है। प्राथमिक से माध्यमिक और माध्यमिक से उच्च शिक्षा की तरफ़ बढ़ने के मामले में भी सुधार हुआ है।